Hello Dosto नमस्कार, Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने टाइटल में देख लिया होगा कि डी मार्ट क्यों गिर रहा है, दो से तीन ऐसे बड़े कारण हैं दोस्तों जिसके कारण डी मार्ट का स्टॉक इतना गिर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों अपन उन कारणों को जानेंगे, ठीक है। आप लोगों की पोजीशन बनी होगी, बहुत सारे ट्रेडर्स की काफ़ी ऊपरी लेवल से बनी हुई है, किसी के बीच में बनी हुई है, किसी को प्रॉफिट दिख रहा है, किसी को लॉस दिख रहा है, किसी को पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो रही है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता है स्टॉक कितना शानदार है, डीमार्ट कंपनी कितनी शानदार है, डीमार्ट कंपनी का जो मालिक है राधा कृष्ण दमानी जी, वो भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो भी उनका स्टॉक गिर रहा है। ये सभी चीज़ें माइंड में काफ़ी तेज़ी से क्रिएट होने लगती है क्योंकि जब इतना बड़ा स्टॉक धराशाय होने लगता है, ठीक है। तो इसके बारे में पूरी डिटेल अपन जानेंगे। तो चलिए दोस्तों फटाक से वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगा, आप लोगों ने Profit guru channel को फर्स्ट टाइम अगर विजिट किया है तो दोस्तों डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइएगा। Then यहाँ पर वीडियो पसंद आ रहा तो वीडियो को लाइक करिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाके ज्वाइन हो जाइए क्योंकि वहाँ पर इंट्राडे की टिप्स एंड रिकमेंडेशन प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक का प्राइस Avenue सुपरमार्ट लिमिटेड, जिसे हम दोस्तों डी मार्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। आज भी करीबन इसमें गिरावट हमें देखने को मिली है डेढ़ परसेंट की। एक सबसे पहला रीज़न, ठीक है, सबसे पहला रीज़न दोस्तों क्या है, आप लोगों को पता है कि रिलायंस ने अभी अभी फ्यूचर से, फ्यूचर रिटेल से डील करी है, ठीक है। फ्यूचर रिटेल से डील करिए मतलब 95% का मार्केट तो उसने रिटेल बाजार में जमा लिया है। अब उसके पास तो दोस्तों ऑनलाइन बिजनेस भी है तो वो वहाँ से काफ़ी ज़्यादा। अब आप लोगों के आसपास अगर मान लीजिए डीमार्ट का नई भी शोरूम है तो आप क्या करोगे, आप जियो मार्ट से ऑनलाइन कुछ भी सामान बुला सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पर इनकम किसकी हुई दोस्तों, रिलायंस की। तो रिलायंस अभी इस ओहदे में आगे। सेकेंड नंबर पे आती दोस्तों अमेजोन। अब अमेजोन ये रिलायंस के ऊपर दाव खेल रहा है, ये बोल रहा है कि जो फ्यूचर रिटेल में इसने डील करी है ये एक प्रकार से बेकार है, इस पे हक होना चाहिए हमारा। क्यों होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि हम हैं काफ़ी बड़े इंसान, हमें भी मार्केट में हमारा प्लेटफॉर्म जो ऑनलाइन का है वो काफ़ी बड़ा है, ठीक है। मतलब जेस जे बेजोस ये बोलना चाह रहा है कि मैं रिलायंस से डील करूं, रिलायंस और मेरे बीच में डील हो, ठीक है, मैं रिलायंस रिटेल में इन्वेस्टमेंट करूं, जिससे मेरा भी फ्यूचर काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलेगा भारत में। अब इस प्रकार से वो भारत में क्या जगह बनाना चाहता है, ठीक है। जगह बनाने के बाद ये होगा दोस्तों कि वो कंपटीशन ज़्यादा करेगा। तो अब दूसरा ओहदा किसका हो गया है, अमेजोन का, पहला हो गया रिलायंस का। अब तीसरी सबसे बड़ी कंपनी आ जाती है दोस्तों डी मार्ट, लेकिन डी मार्ट के पास अभी ऑनलाइन शोरूम नहीं है, ठीक है, जिसके कारण क्या है कंपनी का बिजनेस नीचे देखते देखने को मिल रहा है, फिसलते हुए देखने को मिल रहा है, फ्यूचर इस प्रकार से देखने को मिल रहा है, जिस प्रकार से स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों राधा कृष्ण दमानी जी है दोस्तों, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ ना माइंड चलाते हुए कुछ ना कुछ नया प्लान, कुछ ना कुछ नया सोर्स निकालेंगे। तो सबसे पहले ही मैं आप लोगों को बोल देता हूँ, एक कारण बताने के बाद कि आप लोगों को पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जिस प्रकार से दोस्तों उन्होंने स्टॉक मार्केट से इतना पैसा कमाया है कि आप समझ नहीं सकते, भारत के सब मतलब दूसरे सबसे रईस आदमी हैं, ठीक है। तो आप खुद समझ सकते हो कि वो उनके शेयर होल्डर को यहाँ पर क्यों नुकसान होने देंगे, ठीक है। कहीं ना कहीं उनका माइंड काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, वो आगे आप लोगों को समझाने वाला हूँ। परफॉर्मेंस देख लेते हैं आज का, 1975 के प्राइस पे बंद हुआ है। प्रीवियस क्लोज 2002 का, ओपन हुआ सेम उतने प्राइस पे, हाई लगाया 2035 का और लो लगाया 1965 का, ठीक है। अब देखिएगा, अगर आप देखने को मिलेगा बावन बिक का हाई 2560, बावन बिक का लो 1700, ना तो ज़्यादा गिरावट देखने को मिली थी ना ज़्यादा ऊंचाई देखने को मिली थी, बीच में ट्रेड कर रहा था स्टॉक, अभी भी उसी प्राइस पे कर रहा है, ठीक है। कंपनी इन्फॉर्मेशन के साथ डिलीवरी दिखा देता हूँ, करीबन 9 लाख शेयर की आज डिलीवरी देखने को मिल रही है, करीबन सात हज़ार सॉरी चौहत्तर परसेंट की डिलीवरी है। कंपनी इन्फॉर्मेशन अपन चेक ले चेक कर लेते हैं यहाँ पर क्या है। अब देखिए June quarter and March quarter comparison करेंगे, काफ़ी बड़ी गिरावट है। क्वार्टर थर्ड का यहाँ पर अभी क्वार्टर सेकंड का रिजल्ट आने वाला है, उसमें अपने को अपडेट मिल जाएगा वो किस प्रकार से होने वाला है। अब इसके लिए बड़ा दिन होने वाला है दोस्तों यहाँ पर सत्रह तारीख को, ठीक है। फाइनेंशियल रिजल्ट है सत्रह तारीख को। सत्रह तारीख को अगर ये शानदार रिजल्ट पेश करता है दोस्तों, तो यहाँ पर अपन उम्मीद लगा सकते हैं कि क्वार्टर फोर्थ तक ये अपने को एक अच्छी कंडीशन पर खड़ा कर सकता है। इसका स्टॉक पच्चीस सौ के ऊपर ऊपर अपने को ले जा सकता है। अगर इसने क्वार्टर सेकंड का रिजल्ट बेकार पेश किया तो दोस्तों आप लोग वहाँ समझ जाना कि इसकी एक प्रकार से रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है, ठीक है। बाकी शेयर होल्डर पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो 75% की स्टेक प्रमोटर्स के पास है, 25% का स्टेक पब्लिक के पास है। तो अपन देख लेते हैं क्या डिलीवरी शेयर जो प्रमोटर्स ने शेयर स्टेक रखे हैं क्या वो गिरवी रखे हैं, तो एक भी शेयर ऐसा नहीं है दोस्तों जो गिरवी रखा हुआ है, ठीक है। आप लोगों ने पहला रीज़न जान लिया दोस्तों, क्या ओहदा ओहदा मिला है आप लोगों को सामने, रिलायंस सबसे ऊपर है, ठीक है। उसके बाद जेफ बेजोस आना चाह रहे हैं रिटेल के बाजार में। सेकंड थर्ड बात यह है कि जो अपने राधा कृष्ण दमानी जी जिनका डी मार्ट है, Avenue सुपर मार्ट है, उसके पास ऑनलाइन बिजनेस अभी उतना तगड़ा नहीं है, जिसके कारण क्या हो रहा है कि ये काफ़ी पिछड़ रहे हैं रिटेल के बिजनेस में, ठीक है। तो ये है पहला कारण। सेकंड कारण आप लोगों को बताता हूँ।
देखिए दोस्तों, टाइम्स नाउ न्यूज़ के ऊपर मैंने आप लोगों को लेके आया हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे 12 अक्टूबर के ये न्यूज़ पब्लिश हुई थी। D Mart first store close e commerce expenses of the card, मतलब अपन इसको थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। विथ इट्स फर्स्ट स्टोर, मतलब डी मार्ट का पहला स्टोर जो सबसे बड़ा स्टोर था, ठीक है, उसको सब्सटीट्यूशन करा गया है, उसको कन्वर्जन करा गया है स्पेस के कारण, ठीक है। अब इनके पास स्पेस नहीं होने के कारण क्या, जो इनका सबसे बड़ा मतलब स्टोर था उसको डार्क स्टोर बना दिया गया है। मतलब अगर मैं बात करूं तो वेयर हाउसिंग टाइप का बना दिया गया, मतलब उसमें इनका माल रखा जाएगा, ठीक है, जिससे फिर अलग-अलग स्टोर में सप्लाई किया जाएगा, ठीक है। तो सबसे बड़ा कारण ये हो सकता है क्योंकि सबसे बड़ा जो स्टोर था वो कन्वर्ट हो चुका है काई में, डार्क स्टोर में, ठीक है। डार्क स्टोर के बारे में आप और अच्छे से जान सकते हैं क्या होता है, मैंने बता दिया जो चीज़ें थी कि एक वेयर हाउस में कन्वर्ट हो चुका है। अब देखिए दोस्तों, वो स्टोर जो था वो पूरी तरीके से मैच्योर था, काफ़ी अच्छी कंडीशन में था, ठीक है। अब वो डार्क सोर्स इसलिए बनाया गया दोस्तों क्योंकि वहाँ पर ऑनलाइन का सामान ज़्यादा रखा जाएगा, क्योंकि मेन मुंबई में इनका ये स्टोर है तो वहाँ पर ज़्यादा सप्लाई होने का चांस है, जिसके लिए उन्होंने ये डार्क सोर्स बनाया है, ठीक है। अब दोस्तों देखो, मैंने आप लोगों को बोला था ना कि यहाँ पर राधा कृष्ण दमानी जी कुछ ना कुछ बड़ा सोचेंगे, कुछ ना कुछ बड़ा गेम खेलेंगे। तो खेला उन्होंने क्या, जो डार्क स्टोर बनाया है, इतना बड़ा मैच्योर स्टोर को बंद करके उन्होंने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में कन्वर्ट किया है उसको, इसलिए क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जो इसके मार्केट में वैल्यू है, मार्केट में इसकी जगह बना बना बनी हुई है ई कॉमर्स बिजनेस में, कंपटीशन में अगर हम देखें तो अमेज़ॉन, जियो मार्ट और बिग भास्कर इसकी जगह ना ले ले, इसलिए इन्होंने डार्क स्टोर बनाया है अपने सबसे बड़े मैच्योर स्टोर को दोस्तों, ठीक है। मतलब ये कंपटीशन में ये भी बराबर की हिस्सेदारी लेना चाहते हैं, ठीक है। तो जिसके कारण इन्होंने बहुत बड़ा गेम खेल लिया है। मैंने बोला था आप लोगों को कहीं ना कहीं सोर्सेस मिलेंगे, चीज़ें मिलेगी, जिसके कारण यहाँ पर अपने को मोमेंटम दिखेगा, लेकिन अभी नहीं, लॉन्ग टर्म में। तो देखिए सेकंड सबसे बड़ा सोर्स आप लोगों के सामने आ गया है कि इतना बड़ा डार्क, मतलब इनका जो स्टोर था वो बंद होने का कारण यही था, ठीक है। तो उससे काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता था, वही सबसे बड़ा स्टोर था इनका। अब देखिए सेकंड पैराग्राफ में क्या है दोस्तों, आप लोगों को पता है कि 2016 से डीमार्ट रेडी करके क्या है, एक इनका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ठीक है, चल रहा है। अब आप लोगों को पता है कि कोरोना वायरस के इम्पैक्ट के अकॉर्डिंग कोई घर से बाहर नहीं निकलना चाहता, क्योंकि ऑनलाइन सामान मंगा लेते हैं, घर पे आ जाता है, वो दे के चले जाता है, उसको सैनिटाइज़र करके अपन अंदर ले आते हैं। तो ये ही सभी चीज़ यूज़ हो रही है, तो डीमार्ट रेवेन्यू जनरेट होगा, सबका रेवेन्यू अच्छा जनरेट होगा, चाहे वो अमेज़न हो, जियो मार्ट हो, बिग बास्केट हो, अगर मैं बात करता हूँ बिग बाजार हो या डी मार्ट रेडियो। लेकिन क्या हुआ है दोस्तों, 2016 से इन्होंने जितना भी ऑनलाइन बिजनेस किया है उसमें सबसे ज़्यादा इनको रेवेन्यू से ज़्यादा क्या हुआ है, लॉस हुआ है। लॉस की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर अगर फाइनेंशियल ईयर 2020 की ही बात कर लेते हैं तो रेवेन्यू सूट एट टू मतलब थ्री फाइव फोर मतलब तीन सौ चौवन करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट दिखाया था, और लॉस अगर दिखाया था तो यहाँ पर आप देख सकते हो करीबन 80 करोड़ का लॉस हमें देखने को मिला था। मतलब अगर आप इसे चार टुकड़ों में काटोगे तो इसके बराबर तो यहाँ पर आ ही जाएगा। मतलब चार टुकड़े मतलब 25-25% के अगर चार टुकड़े काटेंगे 80-80 करोड़ के कन्वर्ट करके, तो लॉस आपको डिवाइडेड होके पता चल जाएगा कि 25 करोड़ का मतलब सॉरी 25% का यहाँ पर लॉस हमें देखने को मिल रहा है इनके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। तो ये इस प्रकार से पीछे हो रहे हैं। अब देखिए आगे जो भी होगा उसका तो अपडेट आपको मिलेगा ही, और जो जो चीज़ें हैं वो अपन और समझते हैं। अब दोस्तों बाकी इनका यही कहना है कि पूरी तरीके से अगर ये ई कॉमर्स में आता है, डीमार्ट अपना रिटेल का बिजनेस बंद करके, मतलब रिटेल ऑनलाइन बिजनेस बंद करके सीधा ई कॉमर्स में आता है तो ही इनको प्रॉफिट मिलेगा। अदरवाइज़ आप लोगों को पता है फ्लिपकार्ट कितनी बड़ी कंपनी है, लॉस मेकिंग कंपनी है, साल दर साल इनको लॉस बढ़ते जा रहा है, इनका कम नहीं हो रहा। लेकिन इनको क्या मिलता है दोस्तों, इनको इन्वेस्टर मिल जाते हैं, इनकी कंपनी मार्केट में लिस्ट नहीं है ना, तो इनको डर रहता है कि हमारा शेयर प्राइस गिरेगा। तो यहाँ पर क्या रहेगा दोस्तों, इनको लॉस बढ़ रहा है, लेकिन इनके जो इन्वेस्टर है, आप लोगों को पता है कि एक साथ में एक साल में कम से कम 10 इन्वेस्टर आएंगे, इन्वेस्टमेंट कर देंगे, उनका भी पैसा लॉस में जाएगा, कंपनी भी लॉस में जाएगी, लेकिन वो पूरी तरीके से मार्केट में टिके रहेगी। जैसे फ्लिपकार्ट, उन्होंने आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों, वॉलमार्ट ने उसको 1 लाख करोड़ में खरीद लिया था, इसीलिए ही सामने वाले व्यक्ति ने उसको बेचा था, क्योंकि सामने सबसे बड़ी कंपनी अमेज़ॉन, जो कि ई कॉमर्स में दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी मानी जाती है, ठीक है। तो इसके लिए ही ये सभी चीज़ें अपने को एक प्रकार से डरावनी टाइप की लग रही है। बाकी आप लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, धीरे-धीरे मार्केट अगर सही होगा दोस्तों, डबल से चीज़ें सुधरेगी तो आप लोगों को प्रॉफिट भी डबल से मिलेगा। तो दोस्तों यही रीज़न दो सबसे क्रिटिकल है जिसके कारण स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। आप देखेंगे 5 दिन में करीबन दो हज़ार इक्कीस सौ के प्राइस से गिर रहा है। एक महीने की अगर मैं बात करता हूं तो बाईस सौ से गिर रहा है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखेंगे तो बाईस सौ छः महीने में भी स्टॉक में गिरावट है काफ़ी ऊपरी लेवल से। अगर मैं बात करता हूँ ओवरऑल की चार्ट की तो देखिए जब से मार्केट में कंपनी आई थी शानदार प्रॉफिट दिया दोस्तों। 2017 में कंपनी का आईपीओ आया था, एक नंबर रिटर्न कंपनी देना चालू की थी दोस्तों। अगर मैं पाँच साल के रिटर्न की बात करता हूँ तो अभी हाल फिलहाल की, अब जिसने आईपीओ में अलॉटमेंट मिला था उसकी तो बल्ले बल्ले थी ही, लेकिन स्टॉक में अभी गिरावट है। तो आप लोगों को क्या करना है, मैं जो नया ट्रेडर्स इसमें इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहा है वो छोटा सा इन्वेस्टमेंट करे। चलिए मान लीजिए, मान आपके पास 100% इन्वेस्टमेंट अभी रखा है तो 100% में से आप मात्र 10% इन्वेस्टमेंट करिए। आप 10% मान लीजिए आप एक लाख रुपए लेके बैठे हो, आप सोचो नहीं मेरे को Avenue सुपरमार्ट का ही स्टॉक खरीदना है, वो काफ़ी अच्छा है क्योंकि मेरे इंस्पायर है राधा कृष्ण दमानी जी, मैं उनके ही देखते हुए स्टॉक मार्केट में आया हूँ, उनका स्टॉक सबसे पहले इन्वेस्टमेंट करूँगा। तो क्या करोगे, मात्र दस हज़ार में आपको आराम से दो हज़ार के प्राइस पे पाँच क्वांटिटी आ जाएगी, लेके बैठ जाइए, आपके दिल को भी शांति मिलेगी, प्रॉफिट दिखेगा, लॉस दिखेगा, जो भी होगा वो देखते रहेगा। लेकिन नब्बे हज़ार जो है वो दूसरी जगह इन्वेस्टमेंट करिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। बाकी पुराना ट्रेडर जो है वो सेल करने की सोच रहा है, वो नहीं करे तो ठीक है, बैठे रहे, कोई चिंता नहीं है दोस्तों, वो ओवरऑल आप लोगों को प्रॉफिट दे के जाएगा, ठीक है। तो ये डिटेल आप लोगों के लिए मैंने आप लोगों के सामने निकाली है, आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर देना वीडियो को, चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you दोस्तों।